तो आज फिर एक बार आ गया हूं आप सभी की प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लेके और आप सभी के प्रीशियस टाइम को सेव करने के लिए। आज का जो टॉपिक लेके आया हूं काफी इंटरेस्टिंग है, जिसका नाम है use Google Forms responses to create slides. इसमें हम क्या सीखने वाले हैं कि कैसे हम Google Forms के रिस्पॉन्सेज की हेल्प से कुछ Slides जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। सबसे पहले इसका यूज केस बता देता हूं कि कहां पे ये आपके काम आएगा। मान लीजिए आप कोई स्कूल टीचर है या फिर स्पोर्ट टीचर है और आप डेली बेसिस पे इवेंट्स वगैरह करवाते हैं, है ना, जिसमें आपके कई सारे स्टूडेंट्स जो है पार्टिसिपेट करते हैं। अब आप उन्हें पार्टिसिपेट करने के लिए एक सर्टिफिकेट भी देते हैं। तो मान लो दस पंद्रह स्टूडेंट है तो उनको तो आप मैनुअली सर्टिफिकेट बना के दे दोगे, लेकिन मान लीजिए कि हंड्रेड ऑफ स्टूडेंट्स है तो उनको आप जब सर्टिफिकेट मैनुअली बनाओगे दोगे तो काफी ज्यादा टाइम टेकिंग हो जाएगा। वहां पे आपकी हेल्प करेगा ये automation. इस automation की हेल्प से क्या होगा कि जैसे ही जो स्टूडेंट है वो गूगल फॉर्म को सबमिट करेगा, आप जो फॉर्म बनाएंगे, फ्री एप्लीकेशन है Google Forms, इस गूगल फॉर्म की हेल्प से आप एक ऐसा फॉर्म बनाएंगे जिसके अंदर नेम, ईमेल और फोन नंबर जो भी है आपको वहां पे जो भी ऐड करना है, मैंने आगे वीडियो में बताया क्या करना है, तो वो जैसे ही इस फॉर्म को फिल करेगा तो ऑटोमेटिकली उस स्टूडेंट के नाम से एक सर्टिफिकेट क्रिएट हो जाएगा आपकी Google Slides में, ऑटोमेटिकली एक स्लाइड क्रिएट हो जाएगी। जी हाँ, इट इज पॉसिबल, ये हम कर सकते हैं with the help of automation. ये automation मैंने सेट किया है Google Forms और Google Slides के बीच में। आप लोगों को पता ही होगा कि इन दोनों एप्लीकेशंस के बीच में डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, इसी वजह से मैंने हेल्प ली एक सॉफ्टवेयर की जिसका नाम है Pabbly Connect. Automation and integration software है, इसी सॉफ्टवेयर की हेल्प से ये automation संभव हो पाया है। बेस्ट पार्ट तो ये है इस automation का कि इसको करने के लिए आपको किसी भी तरह की कोडिंग स्किल्स का आना जरूरी नहीं है। आप एक नॉन टेक्निकल और नॉर्मल यूजर भी है ना, तो भी इस automation को आप बहुत ही इजीली सेट कर लेंगे। ओके, सो ये जो सॉफ्टवेयर है Pabbly Connect, एक बात बता देता हूं, फ्री सॉफ्टवेयर कह सकते हैं क्योंकि 100 टास्क फ्री देता है और हर मंथ आपको जो है अकाउंट भी आप फ्री में बना सकते हो। ठीक है, तो ये automation आप कैसे सेट कर सकते हो, पूरी की पूरी प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप अभी करके दिखाता हूं अपनी स्क्रीन पर। ओके, सो ये है मेरा Google Forms जिसका नाम है सर्टिफिकेट फॉर्म, और ये है मेरे गूगल ड्राइव का फोल्डर जिसका नाम है Google Forms to Google Slides integration. मैं करने क्या वाला हूं, मैं जैसे ही एक यूजर बन के इस फॉर्म को फिल करूंगा तो ऑटोमेटिकली मेरे इस फोल्डर में जिस नाम से भी मैं उस फॉर्म को फिल करूंगा यहाँ पे एक सर्टिफिकेट क्रिएट हो जाएगा उसी नाम से। चलिए आपको करके बताता हूँ। यहाँ पे फुल नेम मान लीजिए मेरा नाम है Haider Khan, okay, then sports name जिसमें मैंने भाग लिया है वो है क्रिकेट, ओके। Then मैं आ जाता हूँ करंट डेट आज की, तो करंट डेट है five of March two thousand twenty two, ठीक है, है ना, ठीक है, सेम डेट है। सबमिट कर देता हूँ फॉर्म को। सो मैंने फॉर्म सबमिट कर दिया है सर्टिफिकेट फॉर्म को, your response has been recorded. अब मेरे जो है Google Forms to Google Drive Google Slides वाले फोल्डर में एक जो है सर्टिफिकेट क्रिएट हो गया होगा मेरे नाम से, हैदर खान के नाम से। चलिए आपको आके चेक करवा देता हूँ। तो जैसा कि आप देख रहे हैं तुरंत अभी ग्यारह पच्चीस पे यहाँ पे आप जैसा, जैसा कि देख पा रहे हैं हैदर खान के नाम से एक सर्टिफिकेट जो है क्रिएट हो गया, एक फाइल आ गई है। ओपन करके दिखा देता हूँ आपको, इसके अंदर जो है सर्टिफिकेट होगा।
तो certificate of achievement, this certificate is presented for Haider Khan for achieving a great heights in the fields of sports, being a great learner and completing course of cricket. Okay, 5 March of 2022 और यहाँ पे पोजीशन। तो ये सर्टिफिकेट हमारा क्रिएट हो गया। आप सोच रहे होंगे मैंने ये कैसे किया, मैंने जस्ट यहाँ पे ये फॉर्म फिल किया और ऑटोमेटिकली इस फोल्डर के अंदर एक सर्टिफिकेट कैसे क्रिएट हो गया। तो ये मैंने किया एक automation की हेल्प से। आप भी automation सेट कर सकते हैं। यही बना यही बताने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। लास्ट तक बने रहिए, पूरी प्रोसेस बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप कि कैसे आपको ये automation सेट करना है। ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउजर में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com, press enter. ये है ऑफिशियल वेबसाइट। देन क्लिक करेंगे हम साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट एकदम फ्री में बनाने के लिए। मैं अपना अकाउंट ऑलरेडी बना चुका हूँ, दैट्स वाई मैं क्लिक करूंगा साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करने के बाद जो है हमारा आ, सामने फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करेंगे एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। राइट हैंड साइड में क्रिएट वर्कफ्लो का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करेंगे। देन अभी मैं अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे दूंगा, मैं नाम दे देता हूँ Google Forms to Google Google Forms to Google Slides. Okay, मैंने नाम दिया है Google Forms to Google Slides. आपको जो नाम देना हो आप वो नाम दे सकते हैं। एक बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम देने के बाद मेरे सामने दो विंडोज आ गई, ट्रिगर एक्शन दोनों ही काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है integration में। ट्रिगर का मतलब होता है when this happens, जब ऐसा हो। एक्शन मींस डू दिस, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है, हम चाहते हैं कि हमारे Google Forms को जब भी कोई फिल करे, जब भी कोई भी यूजर फिल करे तो उस यूजर के नाम से एक जो है हमारा सर्टिफिकेट क्रिएट हो जाए स्पोर्ट्स का, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, फर्स्ट एप्लीकेशन में चूज करूंगा Google Forms को। देन Google Forms को सर्च करके मैं चूज कर लूंगा। देन ट्रिगर इवेंट में मैं चूज करूंगा न्यू रिस्पॉन्स रिसीव्ड को। Okay, then Google Pabbly Connect ने मुझे दिया है वेबहुक यूआरएल, जिसको मैं कॉपी कर लेता हूं और नीचे दिए हैं कुछ इंस्ट्रक्शंस। क्या करूंगा, इस वेबहुक यूआरएल की हेल्प से अपने Google Forms को इंटीग्रेट कर दूंगा Pabbly Connect से। नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करता हूं, चलता हूं अपने Google Forms पे। तो ये है वो गूगल फॉर्म जिसको मैं इंटीग्रेट करना चाहता हूं मेरे Pabbly Connect से, और मैं चाहता हूं कि इस फॉर्म को जब भी कोई फिल करे तो वो फिल करने वाले के नाम से एक सर्टिफिकेट जो है जनरेट हो जाए, स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट, ठीक है। तो इस फॉर्म को इंटीग्रेट करना होगा मुझे, उसके लिए मैंने फॉर्म पहले से क्रिएट करके रखा है, आप भी क्रिएट कर सकते हैं। फ्री एप्लीकेशन है Google Forms, इससे जाके एक अच्छा सा फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो सर्टिफिकेट फॉर्म मैंने इसका नाम रखा है, इसमें मैंने कुल थ्री फील्ड्स बनाई है, full full name, sports name और करंट डेट। ओके, ये तीनों जो है मुझे फील्ड्स लगेंगी सिर्फ सर्टिफिकेट बनाने के लिए, दैट्स वाई मैंने यही तीन जो है डाली हैं। आप अगर और चाहते हैं फील्ड्स डालना तो आप और भी डाल सकते हैं, ठीक है। ठीक है, तो आ, सबसे पहले मुझे इस फॉर्म को इंटीग्रेट करने के लिए क्लिक करना होगा रिस्पॉन्स पे, है ना। देन अभी मैं इसको जो पुराना लिंक है इसको अनलिंक कर देता हूँ, इसको आप इग्नोर कीजिएगा, ये वाली जो मैं प्रोसेस कर रहा हूँ। ओके, ओके, सो ये वाला फॉर्म है, रिस्पॉन्स पे क्लिक किया, यहाँ पे आपको ऑप्शन आने लगेगा गूगल शीट्स का, है ना। क्रिएट स्प्रेडशीट का ऑप्शन है, क्लिक करेंगे यहाँ पे, then create a new spreadsheet पे क्लिक करके क्रिएट पे क्लिक कर देंगे। तो Google Forms आपके लिए ऑटोमेटिकली बाय डिफॉल्ट एक जो है गूगल शीट्स बना के रख देगा। जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने Google Forms में तीन फील्ड्स बनाई थी, है ना, फुल नेम, स्पोर्ट्स नेम और करंट डेट करके, है ना। तो करंट डेट यहाँ पे मैंने तीन फील्ड्स बनाई थी, तो यहाँ पे तीन की तीन मेरे सामने है। ओके, सो मैं क्या करूँगा अभी, मैं सबसे पहले आप यहाँ पे देख रहे होंगे टाइम स्टैम्प का, तो ये Google Forms अपने हिसाब से दे देता है ना टाइम स्टैम्प के कितने बजे जो है कितनी तारीख को कस्टमर ने फॉर्म फिल किया है या फिर यूज़र ने फॉर्म फिल किया है, तो यहाँ पे वो टाइमिंग दे देता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये चार फील्ड्स आ गई हैं मेरे सामने, मैं इनको थोड़ा सा बोल्ड कर देता हूँ, बड़ा कर देता हूँ, जिससे कि आप लोगों को देखने में आसानी हो, सेंट्रलाइज भी कर देता हूँ, ठीक है। तो अब कहने का मतलब सीधा सीधा ये है कि अब जब भी वो कोई फॉर्म उस इस फॉर्म को कोई फिल करेगा, हमारे सर्टिफिकेट वाले फॉर्म को, तो ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स इन जो है रोज़ में ऐड हो जाएगी, है ना। तो करके दिखाता हूँ आपको, शेयर करता हूँ इस फॉर्म को सबसे पहले तो मैं, है ना, रिस्पॉन्स पे क्लिक करके, सेंड पे क्लिक करके यहाँ पे से मुझे लिंक मिल जाएगी फॉर्म की, कॉपी करके एक न्यू टैब में ओपन करता हूँ। मान लीजिए मैं कोई गैरी मॉनरो नाम का आदमी हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जो है अपना फुल नेम डाल दूंगा गैरी मॉनरो, नीचे आ जाऊंगा स्पोर्ट्स नेम जिसमें मैंने भाग लिया था, जिसके लिए सर्टिफिकेट मुझे मिल रहा है, तो स्पोर्ट्स नेम मैं यहाँ पे डाल देता हूँ टेबल टेनिस, ओके, ठीक है, टेबल टेनिस डाल दिया मैंने। देन करंट डेट में आज की डाल देता हूँ, क्या डेट है आज, fifth of March, okay, fifth of March, पाँच फिफ्थ मार्च 2022, ठीक है, है ना, फिफ्थ मार्च 2022 है आज, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया, सबमिट कर देता हूँ इस फॉर्म को मैं, है ना। जैसे ही सबमिट करूंगा इसकी डिटेल्स मेरी गूगल शीट्स में ऐड हो जाएंगी। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे मैंने नाम जो फिल किया था Gary Monroe, sports name table tennis डाला था, देन यहाँ पे जो करंट डेट डाली थी वो भी मेरे सामने है, है ना। मीन्स यहाँ पे अब जब भी कोई फॉर्म फिल करेगा तो इस स्प्रेडशीट में उसकी डिटेल्स ऐड हो जाएंगी। अब मैं क्या करता हूँ, इस वेबहुक यूआरएल की हेल्प से जो Pabbly Connect ने मुझे दी थी उसको इस स्प्रेडशीट को इंटीग्रेट कर देता हूँ Pabbly Connect से। उसके लिए मुझे क्या करना होगा, क्लिक करना होगा एक्सटेंशन पे, देन एडॉन्स पे, देन गेट एडॉन्स पे क्लिक करूंगा। गेट एडॉन्स पे तो Google workspace market place open होगा। यहाँ पे सर्च करूंगा P A double B L Y Pabbly Connect webhooks को सर्च करके इंस्टॉल कर लूंगा। मेरे पीसी में इंस्टॉल है ऑलरेडी, मैं दोबारा नहीं कर सकता, आपके पीसी में नहीं होंगे तो आप यहाँ से इंस्टॉल कर लीजिएगा। देन यहाँ से आप अपने गूगल शीट्स को रिफ्रेश करना मत भूलिएगा इंस्टॉल करने के बाद। देन दोबारा से क्लिक कीजिएगा एक्सटेंशंस पे, तो आप देखेंगे कि नीचे एक नया ऑप्शन आने लगा है Pabbly Connect webhooks का, क्लिक करना होगा उस पर। देन यहाँ पे इनिशियल सेटअप का ऑप्शन आएगा, क्लिक करेंगे इनिशियल सेटअप पे। इनिशियल सेटअप पे क्लिक करने के बाद ये मुझसे मांगेगा वेबहुक यूआरएल और ट्रिगर कॉलम। नीचे जैसा कि आप लोग देख रहे हैं kindly log out from other Google accounts, मतलब मेरे अभी मल्टीपल जीमेल अकाउंट जो है लॉग इन है, दैट्स वाई ये एरर बता रहा है। मैं आपको भी बताना चाहूंगा कि अगर आपके मल्टीपल जीमेल अकाउंट लॉग इन है तो आप गूगल शीट्स को ऑथेंटिकेट नहीं कर पाएंगे। तो या तो आप अपने मल्टीपल जीमेल अकाउंट को लॉग आउट कर दीजिए और सिर्फ एक जीमेल अकाउंट को ओपन रखिए, या फिर आप अपनी गूगल स्प्रेडशीट को न्यू इनकॉग्निटो मोड पे ओपन कर दीजिए। तो मैं क्या करता हूँ, अपने मल्टीपल जीमेल अकाउंट को लॉग लॉग आउट कर देता हूँ।
सो, अभी मैंने अपने मल्टीपल जीमेल अकाउंट जो है लॉग आउट कर दिए हैं। दैट्स व्हाई जैसा कि आप देख रहे हैं जो एरर आ रहा था वो चला गया है, सिर्फ एक ही जीमेल अकाउंट ओपन है आशी राय का। ओके, सो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, अभी इंटीग्रेट कर दूंगा मेरे Pabbly Connect को इससे, किसकी हेल्प से, वेबहुक यूआरएल की हेल्प से। तो वेबहुक यूआरएल Pabbly Connect ने जो हमें दी थी उसको कॉपी करते हैं, आ जाते हैं स्प्रेडशीट पर और यहाँ पे सिंपली पेस्ट कर देते हैं। ट्रिगर कॉलम, ट्रिगर कॉलम क्या होता है मैं बता देता हूँ आपको। स्प्रेडशीट के अंदर लास्ट डेटा एंट्री कॉलम को हम बोलते हैं ट्रिगर कॉलम, है ना। मतलब हमने स्प्रेडशीट के अंदर जहां पे भी लास्ट जिस कॉलम में डेटा एंटर किया होता है वो वाला जो कॉलम है वो हमारा ट्रिगर कॉलम कहलाता है। तो मेरा ए बी सी डी है ना, डी कॉलम मेरा जो है वो ट्रिगर कॉलम है, यहाँ पे मैं डी लिख दूंगा। देन मैं क्लिक करूंगा सेंड टेस्ट पे, है ना। सेंड टेस्ट पे जैसे ही क्लिक करूंगा तो डेटा जो है ऑटोमेटिकली सेंड कर देगा गूगल शीट्स किसको, हमारे Pabbly Connect को। सेंड टेस्ट पे क्लिक किया मैंने, है ना। तो जैसा कि आप देख रहे हैं send test data send successfully यहाँ पे मुझे बता रहा है। चल के चेक करते हैं हमारे गूगल वो हमारे Pabbly Connect पे कि वहाँ पे डेटा जो है कैप्चर हुआ है या नहीं। सो यहाँ पे जैसे कि आप लोग देख रहे हैं रिस्पॉन्स रिसीव्ड हुआ है और एकदम सही डेटा कैप्चर हो गया, जैसे कि नाम स्प्रेडशीट में था गैरी मॉनरो, टेबल टेनिस और जो भी करंट डेट थी वगैरह वगैरह, सारी की सारी डिटेल्स। मींस मैंने अभी सक्सेसफुली इंटीग्रेट कर दिया है मेरे गूगल शीट्स को Pabbly Connect से। छोटी सी सेटिंग और करनी होगी, क्लिक करना होगा सबमिट पे, है ना। सबमिट पे क्लिक कर दिया। जैसा कि मैंने आपको बताया था मेरी स्प्रेडशीट का लास्ट डेटा एंट्री कॉलम है डी, तो मैंने वहां पे डी फिल करा था ना, यही मेरा ट्रिगर कॉलम है। मेरा डी था, आपका एक्स वाई जेड कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो क्या करता हूं, अब छोटी सी सेटिंग्स और करनी होगी, दोबारा क्लिक करना होगा एक्सटेंशंस पे, देन यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना होगा Pabbly Connect वेबहुक्स पे आके यहाँ पे सेंड ऑन इवेंट का एक ऑप्शन है, इस पे क्लिक कर देना होगा। इस पे क्लिक करने से क्या होगा कि अभी जो हमने डेटा सेंड किया Pabbly Connect को, जब हमने सेंड टेस्ट पे क्लिक किया तब डेटा सेंड हुआ, है ना। अभी हमें सेंड टेस्ट पे क्लिक करने की जरूरत नहीं है। जैसे ही इसमें कोई न्यू रो ऐड होगी तो automatically Google Sheets Pabbly Connect को डेटा सेंड कर देगा, है ना। क्या होगा, Google Forms से फॉर्म फिल किया किसी ने, ऑटोमेटिकली यहाँ पे जो है वो रो में ऐड हो जाएगा, जैसे कि ऊपर वाली रो में गैरी मॉनरो का हुआ, देन ऑटोमेटिकली गूगल शीट्स उसको सेंड कर देगा डेटा किसको, हमारे Google Forms को, ओ सॉरी Pabbly Connect को, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इतना automation अभी हमारा सेट कर दिया है। अब मैं चाहता हूं कि गैरी मॉनरो के नाम से एक सर्टिफिकेट क्रिएट हो जाए, तो ये टेम्पलेट जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मेरे गूगल स्लाइड के अंदर मैंने एक टेम्पलेट क्रिएट करके रखी है। आप भी अच्छी अच्छी टेम्पलेट्स क्रिएट कर सकते हैं अपनी ओन, ओके। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे यहाँ पे वेरिएबल्स मैंने बना के रखे हैं, यहाँ पे करली ब्रैकेट्स में नेम लिखा है, डेट लिखी है, ओके, और यहाँ पे कोर्स नेम भी लिखा है। तो ये सब जो है ना, ये सब आ, मेरे वेरिएबल नहीं है, हर टेम्पलेट में चेंज होंगे, है ना, हर मैसेज में चेंज होगा ये, क्योंकि नाम एक ही नाम के तो सारे सर्टिफिकेट होंगे नहीं, है ना। जैसे अभी गैरी मॉनरो ने फॉर्म फिल किया है तो उनके नाम से यहाँ पे सर्टिफिकेट बनेगा, अगला कोई एक्स वाई जेड बंदा होगा तो उसके नाम से बनेगा। दैट्स वाई मैंने इसको चेंज वेरिएबल बना दिया है, जिससे कि ये ऑटोमेटिकली चेंज होता जाए। आप भी जिन वर्ड्स को चेंज करना चाहते हैं उन्हें वेरिएबल बना दीजिए, ठीक है। डेट भी चेंज होगी और कोर्स भी लोगों का चेंज होता रहेगा। किसी ने टेबल टेनिस खेला, किसी ने क्रिकेट खेला, उन सभी के अपन सर्टिफिकेट दे रहे हैं, ओके। तो यहाँ पे अभी सबसे पहले मुझे क्या करना होगा, आना होगा वापस Pabbly Connect पे और सेकंड एप्लीकेशन में अपनी चूज कर लेना होगा Google Slides को। सो सर्च करूंगा Google Slides को और चूज कर लूंगा।
देन एक्शन इवेंट में मैं चूज करूंगा अपना आ, हमारा create create presentation from template. Okay, create presentation from template को चूज करूंगा, देन क्लिक करूंगा कनेक्ट पे कनेक्ट करने के लिए, ऐड न्यू कनेक्शंस पे, then connect with Google slides पे। देन उस गूगल अकाउंट को चूज कर लूंगा जिस गूगल अकाउंट में मेरी ये वाली टेम्पलेट मौजूद है जिसको मैं इंटीग्रेट करना चाहता हूँ। तो आशी राय वाली टेम्पलेट अकाउंट है वो, ओके, जिसके अंदर टेम्पलेट है। कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा, don't worry Pabbly Connect is hundred percent safe. Authorization successful हो गया एंड मेरा जो है अभी Google Slides जो है सक्सेसफुली कनेक्टेड है Pabbly Connect से। कनेक्ट होने के बाद सबसे फर्स्ट फील्ड आई है टेम्पलेट प्रेजेंटेशन की, तो यहाँ से मैं टेम्पलेट चूज कर लूँगा जिसका नाम है sports certificate template. Okay, so ये वाली टेम्पलेट मुझे चूज करनी होगी। यहाँ पे क्लिक किया मैंने, स्पोर्ट्स सर्च किया, स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट टेम्पलेट ये रही, क्लिक करके चूज कर लिया, ठीक है। सो यहाँ पे स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट टेम्पलेट वाली जो आ, मेरी टेम्पलेट थी उसको मैंने चूज कर लिया है। टाइटल ऑफ न्यू प्रेजेंटेशन, जब आपकी ये टेम्पलेट के अंदर गैरी मोनरो की एक सर्टिफिकेट बन जाएगा टेम्पलेट की हेल्प से, तो आप उसको क्या नाम देना चाहेंगे उस वाली प्रेजेंटेशन को, तो मैं उसको गैरी मोनरो का ही नाम दूंगा। तो यहाँ पे मैं जैसे ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करूंगा, नीचे ऑप्शन आएगा Google Forms का, मुझे क्लिक करना है Google Forms पे, सारा डेटा ओपन हो जाएगा। यहाँ से गैरी मोनरो का जो यहाँ पे नाम है ना, इसको क्लिक करके मैं यहाँ पे ऐड कर दूंगा। अब आप बोलेंगे मैनुअली भी तो कर सकते थे, लेकिन अगर हम मैनुअली करेंगे ना तो ये चेंज नहीं होगा, है ना, मतलब कि ये आ, ये सेम ही रहेगा, गैरी मोनरो का ही नाम यहाँ पे हर न्यू प्रेजेंटेशन की जो नाम रहेगा वो गैरी मोनरो ही रहेगा, है ना। जैसे कि अगला कोई दूसरा बंदा आता है, उसका कोई दूसरा नाम होता है, तो वो यहाँ पे चेंज नहीं होगा। मैनुअली अगर मैं लिख दूंगा गैरी मोनरो तो हर बंदे के लिए गैरी मोनरो ही नाम रहेगा। दैट्स वाई मैंने इसे मैप किया है। अब मैंने मैप किया है ना तो सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली इसको चेंज कर देगा जो भी बंदे का नाम होगा उस बंदे से, ठीक है। तो यहाँ पे गैरी मोनरो मैंने <clears throat> मैप कर दिया, ठीक है। अब आ जाता हूँ नीचे न्यू प्रेजेंटेशन लोकेशन। तो यहाँ पे मुझसे पूछ रहा है कि आप किस गूगल आपके गूगल ड्राइव में किस फोल्डर के अंदर आप जो है ये न्यू वाली फाइल को सेव करना चाहेंगे। तो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट सेलेक्टेड है Google Forms to Google Slides, और मैं चाहता भी यही हूँ कि इसी वाले के अंदर Google Forms to Google Slides के अंदर ही जो है ये वाले integration वाले नाम के अंदर ही इसी फोल्डर में जो है फाइल सेव हो, है ना। इसको मैं एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ। सो रिफ्रेश करने के बाद जैसे कि आप देख रहे हैं Google Forms to Google Slides integration नाम का ये फोल्डर ओपन है जिसको मैंने सेलेक्ट कर लिया है, है ना। आप भी <clears throat> जो है अगर दूसरे में करना चाहते हैं तो यहाँ से आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपकी गूगल ड्राइव में जितने भी फोल्डर हैं वो सारे के सारे शो होने लगेंगे। आप इनमें से जिसमें भी करना चाहते हैं उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। देन अब आ जाता हूँ नेम, कोर्स नेम, डेट। तो ये तीन फील्ड्स देख रहे हैं आप, ये तीन फील्ड्स इसलिए हैं क्योंकि मैंने यहाँ पे तीन ही वेरिएबल रखे हैं, जैसे कि नेम, यहाँ पे कोर्स नेम और यहाँ पे डेट। अगर मैं दस रखता तो यहाँ पे जो है मेरे पास दस फील्ड आती हैं। अब इनमें भी मुझे डेटा मैप करना है ना, क्या करना है मैप करना, मैप मैप कैसे करते हैं बता ही दिया मैंने आपको। ब्लैंक फील्ड पे क्लिक किया, Google Forms पे क्लिक किया, हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन आएगी, ये रहा full name Gary Monroe, click करके ऐड कर दिया। सिंपल। कोर्स नेम क्लियर, हमारी ब्लैंक फील्ड पे क्लिक किया, Google Forms पे क्लिक किया, ये रहा स्पोर्ट्स नेम, ठीक है, क्लिक करके ऐड कर दिया। सिंपल डेट, तो डेट भी फिल कर दी थी कस्टमर ने, करंट डेट 5 मार्च 2022, ये करके ऐड कर दिया। देन आप जैसे ही क्लिक करूंगा सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे, एक सर्टिफिकेट क्रिएट हो जाएगा गैरी मॉनरो के नाम से। क्लिक किया मैंने save and send test request पे।
So save and send test request पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे लोड हो रहा है, थोड़ा सा टाइम लेता है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं तीन से चार सेकंड के बाद रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है और एकदम पॉजिटिव रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है। चल के चेक करते हैं हम हमारे गूगल ड्राइव के फोल्डर के अंदर कि वहाँ पे कोई फाइल सेव हुई है कि नहीं। सो जैसा कि आप देख रहे हैं गैरी मॉनरो के नाम से यहाँ पे फाइल सेव हो गई है, क्योंकि मैंने यहाँ पे न्यू प्रेजेंटेशन जो है title of new presentation Gary Monroe दिया था, दैट्स वाई यहाँ पे गैरी मॉनरो के नाम से जो है फाइल सेव हो गई है। ओपन करके दिखा देता हूँ आपको, सर्टिफिकेट होगा इसके अंदर। सो यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं certificate of achievement, this certificate is presented for to Gary Monroe, okay, for achieving a great heights in the field of sports, being a great learner and completing course of table tennis, okay, 5 मार्च 2022 जैसा कि डेट मैंने वहां पे मैप की थी। तो यहाँ पे मैंने सक्सेसफुली अपना automation सेट कर दिया है। ऐसा automation सेट किया है कि जब भी कोई इस गूगल फॉर्म को फिल करेगा तो ऑटोमेटिकली उसके नाम से Google Slides बन जाएगी। आप लोगों की गलतफहमी दूर कर देता हूँ, सब लोगों को ये रहती है कि ये प्रोसेस बार बार करनी है, बिल्कुल भी नहीं करनी है इस प्रोसेस को बार बार, बस एक बार प्रोसेस कर दी, देन यहाँ पे आना है, नीचे सेव पे क्लिक कर देना है। देन अब ये प्रोसेस जो है आपकी कंप्यूटर सॉफ्टवेयर जो है वो खुद ब खुद करेगा, है ना। बस जब भी कोई आएगा फॉर्म फिल करेगा तो कंप्यूटर जो सॉफ्टवेयर है जो आपने प्रोसेस करी है सॉफ्टवेयर वो ऑटोमेटिकली करेगा और उसके नाम से एक सर्टिफिकेट क्रिएट कर देगा। इस तरीके का automation मैंने सेट कर दिया है। और ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो, वो भी बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूं कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का, आपको जाना है और उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में।
इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आपके क्वेरीज होती हैं, या फिर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर। और आपको अगर Pabbly Connect की प्राइसिंग जाननी है तो वो आपको ये दी गई लिंक पर मिल जाएगी। और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। थैंक्स.